नमस्कार दोस्तों, UPSSSC LEKHPAL भर्ती परीक्षा रद्द हो, छात्रों में आक्रोश। ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, आज के विभिन्न समाचार पत्रों के माध्यम से ये कटिंग्स कह रही हैं। जी हाँ, जैसा कि UPSSSC LEKHPAL का परिणाम आया है, तब से उस पर तरह तरह की समस्याएँ छाई हुई हैं, उस पर घने बादल छाए हुए हैं। जी हाँ, आप देखिए, हम आपको कई सूचना इस वीडियो में देने वाले हैं, तो इस वीडियो को आप देख लीजिएगा अगर आप लेखपाल भर्ती परीक्षा से संबंधित हैं। प्रतियोगी छात्रों में आक्रोशित है और छात्रों का कहना है कि इस पूरी परीक्षा को रद्द कर देना चाहिए और दोबारा से इस परीक्षा को कराना चाहिए। इसके लिए पूर्व सीएम अखिलेश यादव ने ट्वीट करके तमाम छात्रों को इसकी राय भी दी है, जो कि कल ट्वीट मैंने आपको दिखाया था। साथ में UPSSSC के अधिकारियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई करने की भी मांग यहाँ पर छात्रों के माध्यम से की जा रही है और लगातार यहाँ पर ये देखिए पेपर आउट हुआ है, ऐसा उनके द्वारा बताया जा रहा है। और वहीं पर देखिए, वहीं पर दूसरा है, अखिलेश यादव ने इस पर काफ़ी ज़्यादा सवाल उठाए हैं, परिणाम पर सवाल उठाए हैं, चयन प्रक्रिया पर सवाल उठाए हैं, देख सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इसमें एक महिला है, उसी महिला को लेकर ये सवाल लगातार उठ रहे हैं कि जब उसके मूल्यांकन नहीं होना चाहिए तो ये चीज़ें उसी को लेकर उठी हैं। आप यहाँ पर देखेंगे लापरवाही है, लेखपाल भर्ती परीक्षा में नकल की आरोपी ऋतु सिंह हो गई थी फरार, पुलिस ने कहा हाई कोर्ट से स्टे होने के कारण नहीं हुई आरोपी की गिरफ्तारी। बिना गिरफ्तारी महिला अभ्यर्थी का आरोप पत्र दाखिल है, लेकिन उसके बाद भी उसका फाइनली परिणाम जारी हुआ है, वो डीवी के लिए सेलेक्ट हुआ है। इस पर UPSSSC ने सफाई भी दी है कि कोई उस पर कार्रवाई नहीं हुई है, उस पर कुछ भी दोष साबित नहीं हुए, इस कारण से उसका परिणाम आया है। इनमें से इन लोगों को जेल भी भेजा गया जो नकल में पकड़े गए थे। कुछ लोगों को स्टे मिला था, जिसमें ऋतु सिंह भी नंबर एक पर हैं। कुछ लोग अभी फरार भी हैं, जो कि आप देख सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें हैं और इन सभी चीज़ों के बीच में लगातार समस्याएँ हैं और इस तरह से पापों की जो स्थिति है वो यहाँ पर बनी हुई है और मांग की जा रही है कि इस परीक्षा को या तो रद्द किया जाए, ठीक है, और दोबारा से नई परीक्षा कराई जाए, ये मांग की जा रही है। लगातार छात्र इसके लिए अपील कर रहे हैं और UPSSSC पर भी यहाँ पर मांग रखी जा रही है। बहुत सारे बड़े लोगों के माध्यम से ट्वीट करके भी इस मांगों को रखा जा रहा है। तो फिलहाल अभी इस पर होना कुछ नहीं है, परिणाम फाइनली आ चुका है। अब डीवी के लिए जो भी छात्र सेलेक्ट हैं वो तैयारियाँ करें, यही चीज़ें यहाँ पर सही हैं और यही आगे होने वाली हैं।